Hello everyone, welcome again to our channel, जहाँ हम छोटी-छोटी प्रैक्टिस लेकर आते हैं, उन सभी चीज़ों के लिए जो आप घर पैठे उसको सुलजा सकें, मेरा मिशन है कि मैं हर घर तक ऐसे छोटी-छोटी हीलिंग्स थारे भी लेकर जाओं, जो आप अपनी प्रॉब्लम्स और दूसरों की प्रॉब्लम्स चुटकियों में सुलजा सकें, अपने एमोशन, अपने थौट्स की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर अपने कंट्रोल करें अपनी लाइफ को, जैसा आप चाहते हैं, वैसा आप हो. तो क्या आज आप इससे लोगों को आपने देखा हैं, लोग को स्ट्रेस या इंसाइटी से पीस करें, क्या आप उनमें से हैं, क्या आपको स्ट्रेस या इंसाइटी फीलिंग हो रही हैं, क्या आपको डर लगता है, या आपके पास बहुत सारे फॉर्स एक्सपेक्टेशन तो आज का वीडियो आपके लिए है पुरा अंत तक चुड़े रहेगा ताकि हम हो पनो-पनो EFT लॉब अट्राक्शन से सबसे आपका जो यह फीलिंग है उसको रिमूब कहते हैं और धीरे-धीरे आपकी लाइफ से पूरी तरीके से चले जाए तो नमस्कार जो लोग में इस काफी लोग को सुनते हैं तो चलिए करते हैं हो पनो-पनो for stress and anxiety काफी लोग को सुनते हैं I'm feeling stress, I'm feeling anxiety, so let's deep dive into the root cause of it, anxiety क्यों होती है हमे, stress क्यों होता है हो, कही न कमी हमें fear है, right? उस चीज का ढर है, यह तो वो चीज हो नहीं रही है, यह वो चीज हो नहीं रही है, यह वो च उस चीज का ढर है, right? और fear का meaning क्या होता है, false evidence appearing real, और जैसे ही हमें stress होने लगता है, हमारी body से stress hormone निकलने लगता है, और वो और सोने पर सुहागा कर देता है, कि और आपको, तो यह root cause जो है, वो start कहां से होता है, एक thoughts से, right? एक thought या एक false expectations, क्या हम सोच रहे हैं, what I am feeling, what I am suffering with, यह अपने तर्माग से, अपने आप से पूछना बहुत जरूरी है, हम बोल तो बहुत देते हैं कि हम इंसाइट लोड़िया में stress हो रहा है, लेकिन हम बहुत वेगली बोलता है, हम एक चीज पता नहीं है, कि कौन से thought से, यह मेरी feeling creates हो रही है, एक तो fear है, एक expectations है, हम ने बहुत high expectations रखे हैं, अपनी life से भी और लोगों से भी, और जब वो पूरी नहीं होती है, तो हम में panic attacks or anxiety होती है, now today, let's release it, हो पनो पनो, for stress, anxiety, depression, all right, take a deep breath, और फिल करें कौन से ऐसी feeling है, जो अभी आपको कौन से ऐसा thought है, कौन से ऐसा fear है, जो आपको बहुत कर रहा है, वो है नहीं, बट आपको सोच रहे हो, यहां तो हो ना जाए, यहां हो नहीं रहा है, यहां हो नहीं रहा है, यहां हो नहीं रहा है, तो आपके expectations फूरे नहीं हो रहे हैं, तो आपको anxiety हो रही है, और अगर हो नहीं जाए, तब भी आपका anxiety हो रही है, so root cause को जानना बहुत जरूरी है, अपने mind-pick question, counter question करना बहुत important है so feel करें, close your eyes, taking 100% responsibility for your well-being taking responsibility of your feeling of stress, anxiety and depression, panic attacks and feeling उस thought को लेकर आईए अपने मन में क्या feeling ये create कर रहे है, कौन से thought, कौन से expectations, कौन सा ऐसा डर है जो आपको stress, hormone release करवा रहा है इसको feel करें और चाहे तो आप लिख भी सकते हैं एक हाथ आपका right hand on your heart and अगर आप रिख रहे हैं, अगर आपने paper में लिखती हैं, कौन से ऐसी negative feeling है negative thoughts है, जो ऐसे-ऐसे feeling मेरी create कर रहे है और उसको आप cope करके, coping mechanism से, आप कौन सा thought, emotion create करना चाहा रहे है अगर आप लिख रहे हैं, तो एक बहुत भैतरी इन प्रैक्टिस है कि एक हाथ आपका right hand on your heart, और एक हाथ आपका रहेगा paper पे और इस paper पे लिखेंगे I am taking 100% responsibility for my fear, anxiety and depression, emotion, feeling and मेरी साथ repeat करेंगे अगर आपने आखे बंद की हैं, आप मनी मन सोच रहे हैं, feel कर रहे हैं, तब भी ठीक है उस feeling को लाईए, जो आप manifest करना चाह रहे हैं अब Relax, calm, peaceful How wonderful I am so sorry for my feelings of stress, anxiety I am sorry to create all these emotions for me I am sorry for not taking control of my emotions, of my thoughts which is causing me to feeling of fear and anxiety I am so sorry for all my false expectations and high expectations from myself and from others I am so sorry for this creation I am only responsible for all my feelings, for all my thoughts Please forgive me for all my creations, which leads anxiety and stress in my life please forgive me for my false expectations and fear please forgive me for creating false story in my life which leads to release of stress hormone and it gives me more anxiety and fear and stress, please forgive me for all my creation of stress and anxiety and fear thank you so much for this beautiful awareness that I am going through stress anxiety and fear, sometimes panic attacks thank you for this awareness, that my feelings and false expectations are my feelings thank you now I am in absolute control of my thoughts and feelings thank you universe for always there for me thank you for the feelings of stress anxiety, fear also this is my strength and powerful and I am ready to release all of them I am ready for positive outcomes I am ready to take care of myself I am ready to take time now for my self-care practices I am ready to release all my stress, fear, anxiety I love you, my feeling of fear, anxiety, stress I love you universe, what this beautiful positive coping mechanism I am grateful universe, I love you, I love you I am sorry I am sorry please forgive me Thank you I am sorry dear feeling of stress anxiety I am sorry please forgive me thank you I love you dear feeling of stress anxiety fear for my false expectations I am sorry please forgive me thank you I love you dear all my feelings please forgive me thank you I love you I know you submit a creation here and I am now ready to release them with power and peace I'm ready to embrace calm and peaceful mind I'm now ready to reprogram my subconscious mind which each deep breaths I am ready to release my stress and anxiety I am choosing calm and positive and peaceful mind now I am ready to release my happy hormones I am sorry please forgive me thank you I love you how wonderful how wonderful I hope I've got stress fear anxiety human the roger of the life say and up a responsible message we have a strong feeling or anxiety and stress that's what we are saying is that our thoughts are which leads to me suffering off these emotions you don't understand what you are feeling what I am suffering with तो आपको जरूर अपना mind बताएगा कि मैं क्या feel कर रहे हूं और किसे मुझे suffering हो रही है यह तोनों feeling लेना बहुत जरूरी है एक-एक feeling को release करेंगे जैसे मैंने अभी कराया तो आपके सारे डर, fear of anxiety, fear, false expectations और एक new experience, new outcomes के लिए आप तयार रहे हैं अब त्सक्तिस EFT विथ affirmations कि हम law of attraction लेंगे और कि रिलेस करेंगे hope नगों से जो भी मेरा आपके सारे हैं यह तोन परसंप्सप्सप्सबिटी जो भी feelings आपके सारे कि यह तोनों परसंप्सप्सप्सबिटी जो भी feelings I'm feeling feeling of stress, anxiety, panic attacks, my false expectations, even though I'm having all these but I'm choosing to love, accept, and honor myself the way I am now I'm ready to embrace calm and peaceful mind I'm sorry please forgive me thank you I love you I'm ready to release my stress and anxiety I am sorry please forgive me thank you I love you with each deep breath I am taking I am releasing my stress and anxiety I am sorry please forgive me thank you I love you I am powerful I am ready to embrace positive coping mechanism for my stress and anxiety I am sorry please forgive me thank you and I love you I am grateful for all the resources and self-care practices that helps me in managing my stress and anxiety that helps me in managing my stress and anxiety I am sorry please forgive me thank you I love you I am ready to release happy hormones I am ready to be happy calm and peaceful I am sorry please forgive me thank you I love you I am ready to reprogram my subconscious mind I am sorry please forgive me thank you I love you I am ready to embrace new positive emotions like calmness responsiveness I am in full control of my feelings and thoughts I am sorry please forgive me thank you and I love you all this stress, anxiety, feelings are nothing I know, these all are my creation, I am powerful, if I am powerful enough to create these feelings, so I am powerful enough to delete all these feelings also, destroy all these feelings also with love, care and attention, right? I am sorry, please forgive me, thank you and I love you. I am now ready to embrace positive outcomes, I am grateful for my calmness, for my peaceful mind, I am sorry, please forgive me, thank you and I love you. Take a deep breath and check how are you feeling, your stress 10 feeling highest and how are you feeling? Do this EFT rounds for 8 to 10 times and see your fear, anxiety, stress, false expectations in the future. So thank you so much for joining with me live, thank you so much for this wonderful practices of Hoopanopano and EFT, and having a great opportunity, which helps us to remove everything, and a positive mindset, a peaceful mindset, so thank you so much. जिन भी लोगों ने हमाई चानल को लाइव, सब्सक्राइब शेयर ने किया है Do like, share and subscribe हमाई चानल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजे ताकि उन सभी को लाब मिले और मुझे भी एक मौटिवेशन मिले एक नए-ने वीडियो उस्राने का So, thank you so much again Thank you for being awesome Stay awesome एंसाइटी और फिर की फिलिंग से मुक्त जीवन जीने के लिए तयार हो जाहिए have a blessed time ahead, thank you so much may I be the channel of blessings for someone today the rest of my life is going to the best of my life I am always taken care of, thank you so much I am always taken care of